हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप? मैं हूं Mahi और स्वागत करती हूं मेरे channel health and beauty tips with Mahi में। आज मैं आप लोगों के साथ इस ब्लीच का रिव्यू शेयर करने वाली हूं, फेम की ब्लीच का रिव्यू। और इसका पैक आपने देख लिया, बड़ा सा आता है और ये इसके अंदर टब आता है, टब में क्रीम आती है और इसके साथ ही इसके इसमें एक्टिवेटर आता है जिससे हम ब्लीच करते हैं दोनों को मिक्स करके। तो इसका प्राइस है, अलग-अलग प्राइस है दोस्तों, और इसमें अलग-अलग वेरिएंट्स अवेलेबल हैं इस ब्लीच में। इसमें गोल्ड आता है, गोल्ड की ब्लीच आती है, सैफरन क्रीम ब्लीच आती है, पर्ल की आती है, डी टेन की आती है। तो आपको जो भी पसंद हो वो आप परचेज़ कर सकते हैं। आप इसको amazon से परचेज़ कर सकते हैं, purplle से परचेज़ कर सकते हैं और फेम की जो ब्लीच है आप इसको मार्केट से भी परचेज़ कर सकते हैं और बहुत ही अफोर्डेबल है। इसका प्राइस है one ninety five rupees. Quantity इसकी आती है three hundred and fifteen gram, तीन सौ पंद्रह ग्राम। और इसकी छोटी पैकिंग भी आती है, वो आई थिंक एटी टू और एटी फाइव रुपीज़ की आती है। यहाँ तक कि सिक्सटी फाइव रुपीज़ वाली पैकिंग भी इसकी आती है, आप मार्केट में चेक कर लीजिएगा। और ये जो ब्लीच है स्पेशली इसमें अमोनिया बिल्कुल भी नहीं है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और कोई भी ब्लीच करने से पहले पैच टेस्ट ज़रूर करना है। मैं इसका रिव्यू तो शेयर कर रही हूँ, साथ में demo भी दूँगी कि आप इसको कैसे यूज़ कर कर सकते हैं और इसके अच्छे से फ़ायदे उठा सकते हैं। तो ब्लीच करने से सबसे पहले तो आपको पैच टेस्ट करना है। थोड़ा सा ब्लीच और एक्टिवेटर पाउडर लेना है, उसको मिक्स करके अपने हाथ पर लगा के देख लीजिए, कान के पीछे लगा करके देख लीजिए, ताकि आपको जलन तो होती है जब हम कोई भी ब्लीच करते हैं, थोड़ी सी जलन होती है लेकिन ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और साथ के साथ वहाँ पर कोई बम्प्स नहीं उठने चाहिए और इरिटेशन नहीं होनी चाहिए, कोई इन्फेक्शन नहीं होना चाहिए आपको स्किन का। और ब्लीच करने से पहले ध्यान रखना है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं चेहरे पर या कहीं भी आपके फेस पर हैं, जैसे चिन पर हैं, गाल पर है, फोरहेड पर है, तो पिंपल के ऊपर आपको ब्लीच का इस्तेमाल नहीं करना है। फिफ्टीन डेज़ के बाद आप रिपीट कर सकते हैं कोई भी bleach and fifteen to twenty days के बाद। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके फेस पर ज़रूरत नहीं है तो मत कीजिए। मैं तो मंथ में एक बार ही करती हूँ, कभी-कभी तो दो मंथ हो जाते हैं यूज़ किए हुए, टू मंथ्स हो जाते हैं। तो चलिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ कैसे इसको यूज़ करना है। क्रीम ब्लीच ली है मैंने पहले, उसमें से डेढ़ स्पैटुला मैंने लिया है और ये डेढ़ स्पैटुला काफ़ी है और फेस और नेक के लिए। थोड़ा सा ही एक्टिवेटर लेना है गाइस, बिल्कुल थोड़ा सा, दो चुटकी के बराबर लेना है एंड दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। याद रखिए जैसे ही आप क्रीम ब्लीच निकाल लें, ब्लीच की <laughs> सॉरी क्रीम निकाल लें, उसको तुरंत बॉक्स को बंद कर दीजिए, एक्टिवेटर को भी तुरंत बंद कर दीजिए ताकि उसमें हवा ना लगे, अदरवाइज़ वो ब्लीच जो है ना ख़राब हो जाती है। इसको मैं हाथों पर ही इस्तेमाल कर रही हूँ, अच्छे से मिक्स कर लूँगी, कोई फॉर्मेलिटी नहीं की है मैंने दिखाने के लिए, जैसे मैं नॉर्मल यूज़ करती हूँ वैसे ही दिखा रही हूँ। बहुत अच्छे से मिक्स किया है मैंने। उसके बाद से मैं इसको अपने चेहरे पर और नेक पर अप्लाई कर लूँगी। इसको मैंने सिर्फ टेन मिनट के लिए रखा था। आपकी अगर स्किन टोन जो है वो ज़्यादा ही अगर ब्लैक है तो आप इसको मैक्सिमम फिफ्टीन मिनट्स के लिए रख सकते हैं, लेकिन कम से कम टेन मिनट्स के लिए रखना ही है। अब ब्लीच लगाने के फ़ायदे क्या होते हैं? फ़ायदे ये होते हैं कि आपके जो चेहरे पर फेशियल हेयर होते हैं ना, उनका कलर ब्लैक होता है और साथ ही साथ टैनिंग भी हो जाती है। तो जब हम ब्लीच लगाते हैं तो एक तो टैनिंग निकल जाती है, ठीक है, और दूसरा जो फेशियल हेयर होते हैं उनका जो कलर है वो गोल्डन हो जाता है और साथ ही साथ हमारी स्किन टोन के जैसा मैच हो जाता है। तो वो जो काले काले बाल हमारे चेहरे पर थोड़े अलग दिखते हैं और मेकअप करते हैं हम, उसमें भी वो अलग से चमक रहे होते हैं, उनको हाइड करने के लिए आप ब्लीच कर सकते हैं। लेकिन ब्लीच आपको ट्वेंटी की उम्र से पहले नहीं करना चाहिए, मैं यही सजेस्ट करूँगी। ट्वेंटी, एटीन, ट्वेंटी से पहले मत कीजिए। इवन ट्वेंटी फाइव तक अगर अवॉइड कर सकते हैं तो करिए, लेकिन अगर नहीं कर पा रहे हैं तो कम से कम ट्वेंटी ईयर्स तक मत कीजिए, उसके बाद ही करना चाहिए। टीनेजर्स को ब्लीच बिल्कुल भी नहीं करनी है, चाहे कोई भी ब्लीच हो, चाहे हर्बल ब्लीच ही क्यों ना हो, नहीं करनी है। और उसके बाद आप सब कर सकते हैं। हाँ, बॉयज़ भी कर सकते हैं और हर उम्र के लोग आफ्टर ट्वेंटी फाइव तो कर ही सकते हैं। और ब्लीच को लगाते वक्त ध्यान रखना है कि जो एक्टिवेटर पाउडर है उसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, कोई भी ब्लीच हो कम ही इस्तेमाल करना है। और लगा करके आपको कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए चेहरे पर गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और साबुन का इस्तेमाल नहीं करना है। थोड़ा सा बच गया था तो मैंने अपने हाथों पर अप्लाई कर लिया, तो वही है जैसे कि मैं फेशियल करती हूँ बच जाता है तो हाथों पर लगा लेती हूँ, ब्लीच के साथ भी वैसा ही है। दस के मिनट दस मिनट के बाद आप देखेंगे जो आपका ब्लीच है ना वो थोड़ा थोड़ा फूलना स्टार्ट हो जाता है। देखिए दस मिनट के बाद मैंने फेस वॉश कर दिया है और ये जो ब्लीच है प्रॉपर हो गई है। फेशियल हेयर जो मेरे फेस पर ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहे थे वो मेरे फेस से मिलते जुलते हो गए हैं। तो ये ब्लीच अच्छी है, अच्छा काम करती है, आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो इस फेस्टिव सीज़न में अगर आप कोई ब्लीच ट्राई करना चाहते हैं या अगर आपको ये वाली ब्लीच आप सोच रहे थे बाय करने का तो आप ज़रूर कर सकते हैं। कम समय लगता है और बालों को अपने जो फेशियल हेयर हैं उनको ये अच्छे से आपके स्किन टोन के हिसाब से कलर कर देती है। तो बेस्ट है, मैं तो डेफिनेटली इसको रिपर्चेज़ करूँगी और इसके बाकी वेरिएंट्स भी आप ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी है। मैंने सुना था लेकिन मैं ना ओ थ्री की ही ब्लीच यूज़ कर रही थी, बट अभी वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, ख़त्म हो चुकी है मेरे पास, तो इसके लिए मैंने ये वाली परचेज़ की और ये काफ़ी अच्छी है, ज़रूर ट्राई कर सकते हैं आप। बस ध्यान रखिए कुछ बातों का, एक्टिवेटर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नहीं करना है और ब्लीच अगर आप चाहते हैं आपकी स्किन ख़राब ना हो तो मंथ में सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल किया कीजिए, ज़्यादा मत इस्तेमाल किया कीजिए। लेकिन अगर कोई मजबूरी है, जैसे शादी में जाना है, पार्टी में जाना है या कोई त्यौहार है, आपको रेडी होना है, तो कम से कम ट्वेंटी डेज़ या फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ के बाद आप रिपीट कर सकते हैं। लेकिन उसको रेगुलर मत कीजिए, कभी कभार हो गया हो गया। मैं तो महीने दो महीने में कभी कभी एक बार <laughs> यूज़ कर लेती हूँ, मैं अवॉइड ही करती हूँ ब्लीच, क्योंकि ब्लीच है ना वो स्किन को अंदर से जलाती है। इसके लिए अब देखिए काफ़ी टाइम के बाद मैंने ब्लीच की एक वीडियो शेयर की है आप लोगों के साथ, ये इसके पहले कब शेयर की है मुझे खुद को नहीं याद। तो यही रीज़न है क्योंकि मैं कम इस्तेमाल करती हूँ, मैं स्किन को ख़राब नहीं करना चाहती, तो आप भी मत कीजिए, कम ही इस्तेमाल कीजिए। लेकिन हाँ, बात करूँ इस इस ब्रांड की, ये फेम ब्लीच की, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अगर आपका मन है, अगर आपकी इच्छा है तो। तो आई होप आपको नॉलेज मिली होगी, इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी इस ब्लीच के बारे में। अगर कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड मेरे चैनल पर दोस्तों बहुत सारे गिव अवे चल रहे हैं, जाकर के चेक कीजिए, पार्टिसिपेट कीजिए, रिजल्ट बहुत जल्दी अनाउंस होने वाले हैं। तो अगर अभी तक आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है तो जाइए जल्दी से पार्टिसिपेट कीजिए। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, पसंद आएगी तो शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। कोई और वीडियो आप चाहते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। Okay guys, bye bye, take care.